दोस्तों, आज हमारा क्वेश्चन है find the equivalent fraction of three upon five having denominator twenty. देखो, हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना थ्री अपॉन फाइव का, लेकिन डिनोमिनेटर कितना होना चाहिए? ट्वेंटी होना चाहिए। पहले से दे रहा थ्री अपॉन फाइव के हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, इक्विवेलेंट में बराबर फ्रैक्शन होना चाहिए। अगर हम काटें इसको तो इतना ही आए, मतलब सिंपलेस्ट फॉर्म में करने के बाद यही होना चाहिए। अब डिनोमिनेटर ऑलरेडी दे रखा, कितना दे रखा? ट्वेंटी दे रखा। अब न्यूमिनेटर हमने फाइंड आउट करना, तो ये कैसा पता लगे? हम देखेंगे फाइव की टेबल ट्वेंटी तक बोलो जरा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी। जब मैंने इसको फाइव को किससे मल्टीप्लाई किया? फोर से, तब ये ट्वेंटी आ रहा। It mean मुझे थ्री को भी कितने मल्टीप्लाई करना? फोर से, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा? ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी आ जाएगा। ये इक्विवेलेंट है three upon three upon five का इक्विवेलेंट है क्या? Twelve upon twenty. Okay, अब नेक्स्ट देखो न्यूमिनेटर अब नाइन है, भाई हमारे पास थ्री अपॉन फाइव है, ठीक है, न्यूमिनेटर कितना है? नाइन है। अब डिनोमिनेटर फाइंड करना, अब मुझे देखना है कि थ्री की टेबल नाइन तक कितनी आती। अगर देखो थ्री की टेबल अगर बोलोगे थ्री तक तो नाइन आ रहा कि नहीं आ रहा? It mean five है ना जो हमारा डिनोमिनेटर, इसकी भी टेबल मुझे थ्री तक बोलनी, तब क्या आ जाएगा? फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे हमारा आ जाएगा फिफ्टीन। तो ये क्या हो जाएंगे आपस में इक्विवेलेंट हो। अगर आप इस नंबर को काटोगे तो आपको थ्री अपॉइंट फाइव भी प्राप्त होगा। जैसे थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो थ्री अपॉइंट फाइव आ रहा, तो ये हमारा क्या है? इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। ओके, अब डिनोमिनेटर कितना है? थर्टी है। क्या है भाई ये? थ्री अपॉन फाइव है और डिनोमिनेटर पहले से देगा कितना देगा? थर्टी। अब हमें न्यूमिनेटर पता करना जो इक्विवेलेंट हो जाए, तो भाई थ्री अपॉन फाइव आप यहाँ देखेंगे थर्टी, मुझे फाइव की टेबल थर्टी तक बोलनी, तो फाइव सिक्स जा कितने टाइम जा रही? सिक्स टाइम जा रही। ऐसे हम यहाँ भी करेंगे सिक्स, तो सिक्स थ्री जा कितना हो जाएगा? एटीन। आप इसको काटोगे ना तो यही आएगा आपका, एट मीन यहाँ पे क्या आ जाएगा? एटीन। देखो अगर हम काटेंगे इसको तो सेम आएगा, ठीक है। तो अगर हम देखेंगे तो सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फाइव जा थर्टी, तो थ्री अपॉइंट फाइव आ रहा जो हमारा है। ऐसे न्यूमिनेटर कितना आना चाहिए? फोर, तो थ्री अपॉन फोर। अब न्यूमिनेटर कितना आना चाहिए? फोर आना चाहिए, ठीक है, ये फोर। अब थ्री अपॉन फोर है तो हमारे न्यूमिनेटर कितना आना चाहिए? फोर। तो फोर तो नहीं आएगा क्योंकि ये थ्री है, ये फोर है, it means ये गलत है। तो न्यूमिनेटर I think ये फोर नहीं था, या तो ये ट्वेल्व था होगा, फिफ्टीन था होगा, ऐसे था होगा जो थ्री के टेबल में आ जाए। अब न्यूमिनेटर हमारा अगर ट्वेल्व है, it means कितना? फोर टाइम गया, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो ये भी फोर टाइम हो जाएगा, कितना हो जाएगा? फोर फोर जा सिक्सटीन। ओके।